हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे किडनी का बेसिक स्ट्रक्चर, यानी कि जो किडनी की जो Pathology होती है उसके जो डिफेक्ट होते हैं या फिर जो उसके डिसऑर्डर होते हैं उनमें जो हमारी बेसिक इंपॉर्टेंट जानकारी चाहिए हमको, वो हम इस वीडियो में आज देखेंगे। क्योंकि अगर हमको बेसिक नहीं आते तो जो उसके बाकी जो डिफेक्ट हैं डिसऑर्डर हैं वो हमको ईजिली समझ नहीं आ पाएंगे। तो इसलिए जो बेसिक होता है वो पढ़ना ज़रूरी है। इसमें हम पढ़ेंगे जो किडनी का फंक्शन होता है वो क्या होते हैं। जो नॉर्मल फंक्शन होते हैं वो सबको पता होता है कि रिमूवल ऑफ नाइट्रोजन वेस्ट, लेकिन उसके अलावा भी कुछ फंक्शन होते हैं किडनी के। और हम क्या पढ़ेंगे, जो ग्लोमेरुलर होता है उसका स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, और जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन होता है उसमें कौन कौन से बैरियर होते हैं और वो किस किस फैक्टर पर डिपेंड करते हैं। इस वीडियो में हम इतना देखेंगे आज। और ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है, काफ़ी जो है पूछा जाता है, और हमारा neet PG से लेकर इसकी जो university एग्ज़ाम होते हैं वाइवा सब में ये सब में आता है। तो इसलिए इसको ध्यान से पढ़ना और आपको इजीली समझ आ जाएगा, इतना हार्ड भी नहीं है कुछ। बस ये है कि आप बस ये वीडियो देख लीजिए, आपको अच्छा लगेगा। तो चलिए देखते हैं, कुछ नया सीखते हैं आज। सबसे पहले फंक्शन के बारे में बात करते हैं। जो किडनी का फंक्शन होता है सबको पता है, नाइट्रोजनस वेस्ट का एक्सक्रीशन। और क्या होता है, एसिड बेस बैलेंस मेंटेनेंस, ये काम होता है। और क्या होता है इसके अलावा, इरेथ्रोपोइटिन का सिक्रेशन होता है। इरेथ्रोपोइटिन सिक्रेशन कहाँ से होता है, पेरीट्यूबुलर सेल से होता है। और क्या होता है, रेनिन का सिक्रेशन होता है। याद रखिए रेनिन सिंगल एन वाला है, जो डबल एन होता है वो स्टमक में होता है। कहाँ से सिक्रेट होता है रेनिन, जे जे सेल, यानी कि जस्टा ग्लोमेरुलर सेल से। ये देखा हमने जो किडनी के फंक्शन थे। अब आएंगे हम स्ट्रक्चर ऑफ ग्लोमेरुलर, यानी कि स्ट्रक्चर ऑफ ग्लोमेरुलर। इसमें सबसे पहले ये है बोमेन कैप्सूल है, ये आर्टियोल होता है, इसको बोलते हैं हम एफरेंट आर्टियोल, और ये होता है इफरेंट आर्टियोल। अब इनमें कन्फ्यूजन रहती है कि एफरेंट आर्टियोल कौन सा होता है, इफरेंट आर्टियोल कौन सा होता है। तो ई ई फोर, ई से क्या होता है, एग्जिट, यानी कि हम एग्जिट भी लिख सकते हैं ई से हम, तो हम इजीली इसको याद रख सकते हैं। E for exit, E for efferent arteriole, यानी कि एफरेंट आर्टियोल से ब्लड आता है यहाँ पे, फिर वो फिल्टर आउट होता है और फिर यहाँ से वापस होके चला जाता है। ठीक है, जो एफरेंट आर्टियोल होता है उसका जो डायमीटर होता है वो किसके द्वारा रेगुलेट होता है, वो होता है प्रोस्टाग्लैंडिन के द्वारा रेगुलेट। और प्रोस्टाग्लैंडिन का क्या इफेक्ट होता है आपको कुछ को पता भी होगा, आपने फार्माकोलॉजी में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो अभी याद कर लीजिए। इसका फंक्शन होता है वैसोडाइलेशन। ऐसे ही जो इफरेंट आर्टियोल होता है उसका फंक्शन क्या होता है, उसका फंक्शन मतलब जो उसका डायमीटर होता है वो कौन रेगुलेट करते हैं, वो किसके द्वारा रेगुलेट होता है, वो रेगुलेट होता है एंजियोटेंसिन सेकंड के द्वारा। एंजियोटेंसिन का फंक्शन क्या होता है, वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन। ये देखा हमने कि इनका जो डायमीटर होता है वो कैसे रेगुलेट होता है। और क्या देखा हमने, और क्या देखेंगे हम, जो जीएफआर होता है हमको पता होगा पहले से, बहुत को जानकारी होगी कि हमारा नॉर्मल नॉर्मल ह्यूमन का जो जीएफआर होता है वो होता है 125 ml पर मिनट।
अब क्या देखेंगे, थोड़ा और देखते हैं इसके बारे में बेसिक इंपॉर्टेंट। ये क्या है, मान लो ये, ये किडनी है और किडनी के इस वाले पार्ट को हम बोलते हैं पेल्विस। तो पेल्विस पे हमको कुछ रिलेशन पता होने चाहिए। क्यों पता होने चाहिए अभी हम देखेंगे हम। वो होते हैं पेल्विस पे रिलेशन होते हैं एंटीरियर टू पोस्टीरियर। कहाँ से देखते हैं, एंटीरियर टू पोस्टीरियर देखते हैं। सबसे पहले वेन आती है, उसके बाद आर्टरी आती है, उसके बाद फिर पेल्विस आती है। क्यों पता होना चाहिए, जब भी हम कोई किडनी से रिलेटेड कोई सर्जरी करते हैं, यानी कि किडनी से रिलेटेड कोई भी सर्जरी करते हैं हम, तो हम हमेशा जो अप्रोच करते हैं वो किडनी को हमेशा पोस्टीरियर साइड से करते हैं। क्यों करते हैं पोस्टीरियर साइड से? अगर मान लो एंटीरियर साइड से हमने किया तो सबसे पहले वेन आएगी, आर्टरी आएगी, तो बहुत सारे ब्लड वेसल्स आएगी, बहुत सारा ब्लड लॉस होगा, तो और आगे काफ़ी ऑर्गन भी होते हैं, तो इसलिए हम प्रेफर नहीं करते। जब भी किडनी से रिलेटेड कोई भी सर्जरी होती है तो हम हमेशा कहाँ से करते हैं, उसको पोस्टीरियर साइड से करते हैं। अब देखते हैं जो ग्लोमेरुलर यूनिट होती है उसमें कौन कौन सी लेयर होती है। ये एफरेंट आर्टियोल है, ये है इफरेंट आर्टियोल, ये ये है एंडोथीलियल, यहाँ पे दिख रही होगी आपको एंडोथीलियल लेयर है। एंडोथीलियल लेयर किस पे रुकी होती है, वो होती है बेसमेंट मेम्ब्रेन पे। उसके नीचे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं, इनको हम बोलते हैं पोडोसाइट या फिर इनको बोलते हैं विसल एपिथेलियल सेल। और यहाँ पे जो ये सेल दिख रही है आपको, ये होती है पैराइटल एपिथेलियल सेल। और ये वाला स्पेस होता है, ये वाला आपको ये वाला दिख रहा होगा, ये इस वाले स्पेस को बोलते हैं बोमेन यूरिनरी स्पेस। ये देखा हमने ग्लोमेरुलर यूनिट में। अब आते हैं जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन बैरियर होते हैं उसमें कौन कौन सी लेयर आती है। उसमें केवल तीन लेयर आती हैं, सारे नहीं आती, आप देख भी सकते हो। एक आएगी एंडोथीलियल, मतलब एंडोथीलियल यहाँ से फिल्टर आउट हो रहा है मान लो, एक आएगी एंडोथीलियल आएगी, एक उसके नीचे फिर बेसमेंट मेम्ब्रेन आएगी दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे पोडोसाइट आती है। इनकी जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन बैरियर होता है उसमें तीन लेयर आती है, कौन कौन सी, एंडोथीलियल, बेसमेंट मेम्ब्रेन और पोडोसाइट। ये देखा हमने ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन बैरियर। अब हम देखते हैं कि जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन बैरियर होता है वो किस किस डिपेंड, किस किस फैक्टर पे डिपेंड करता है। यानी कि जब फिल्टर आउट होगा कुछ यहाँ पे ग्लोमेरुलर में है वो फिल्टर आउट होगा, तो जो मॉलिक्यूल है या जो फिल्टर है, फिल्टर हो रहा है चीज़, वो किस किस चीज़ों पे डिपेंड करेगा। वो डिपेंड करेगा साइज ऑफ पार्टिकल पे, यानी अगर साइज पार्टिकल का बड़ा होगा तो फिल्टर होने में दिक्कत आएगी और साइज अगर छोटा होगा तो ईजिली फिल्टर हो जाएगा। दूसरा है चार्ज ऑफ मॉलिक्यूल, इससे कैसे डिपेंड करेगा देखते हैं। जो पोडोसाइट होती है वो नेगेटिव चार्ज होती है, और आपने फिजिक्स में एक नॉर्मल चीज़ होगी पढ़ी होगी कि अपोजिट जो चार्ज होते हैं वो रिपेल करते हैं अपने एक दूसरे को, और जो अप सॉरी जो सेम चार्ज होते हैं वो रिपेल करते हैं और जो अपोजिट चार्ज होते हैं वो अट्रैक्ट करते हैं।
तो मान लो पोडोसाइट तो पहले से नेगेटिव है, अगर कोई अनायन आया तो फिल्टर इजीली नहीं हो पाएगा, और जो कटायन आया कोई तो फिल्टर हो जाएगा, क्योंकि प्रॉपर्टी होती है चार्ज की। अब कुछ प्रोटीन होती हैं जैसे कि एल्बुमिन प्रोटीन, ग्लोबुलिन, ग्लोब्यूमिन प्रोटीन और फिब्रिनोजन। जो एल्बुमिन प्रोटीन होती है इसका साइज़ कम होता है, उसको उससे ज़्यादा ग्लोब्यूलिन, ग्लोब्यूमिन का होता है, और सबसे बड़ा होता है फिब्रिनोजन का। तो जो एल्बुमिन होती है अगर साइज़ के हिसाब से देखें तो फिल्टर आउट हो सकती है, और जितनी भी प्रोटीन होती है, जितनी भी प्रोटीन होती हैं उन सब पे चार्ज कौन सा होता है, उन पे सब पे चार्ज होता है नेगेटिव, और साइज़ के ऊपर डिपेंड, साइज़ इंक्रीज होता जा रहा है यहाँ से। तो अगर आपसे कोई पूछे एल्बुमिन के बारे में कि एल्बुमिन फिल्टर आउट क्यों नहीं हो पाती, साइज़ की वजह से, चार्ज की वजह से, या या फिर ऐसा क्वेश्चन आए हमारे neet PG में कि जो एल्बुमिन होती है वो क्यों नहीं फिल्टर आउट हो सकती। ऑप्शन है पहले कि चार्ज की वजह से, दूसरा है साइज़ की वजह से, तीसरा ऑप्शन है बोथ ऑफ अबो, चौथा आए नन ऑफ these. तो आपको ऑप्शन उसमें जो ऑप्शन करना है, टिक करना है, वो है चार्ज ऑफ मॉलिक्यूल, यानी कि जो एल्बुमिन होती है उस पर कौन सा चार्ज होता है, उस पर होता है नेगेटिव चार्ज। और जो बाकी की जो होती है ग्लोबुलिन और फिब्रिनोजन, इनके दोनों फैक्टर हैं, इनके जो ऑप्शन जाएगा वो बोथ ऑफ these जाएगा, यानी कि साइज भी और चार्ज भी, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जो प्रोटीन होती है वो फिल्टर नहीं हो पाती, तो इसका मतलब ये है कि जो प्रोटीन होती है वो हमारी यूरिन में नहीं मिलेगी, लेकिन ऐसा कहना सही नहीं है, क्योंकि हमने क्या देखा यहाँ पे इस लेवल पे ही तो फिल्टर आउट नहीं हो पाती, यानी कि ग्लोमेरुलर के लेवल पे फिल्टर आउट नहीं हो पाती प्रोटीन, लेकिन जो ट्यूबुलर पार्ट होता है यहाँ पे कुछ प्रोटीन होती है वो जो फिल्टर आउट हो जाती है। तो कुछ प्रोटीन होती है यहाँ से नहीं हो पाती, लेकिन यहाँ से तो हो पाती है। तो नॉर्मल इंडिविजुअल में भी अगर आपको प्रोटीन कितना मिल रहा है, less than 150 M G per day urine में अगर इतना प्रोटीन मिल रहा है तो हम उसको क्या बोलेंगे, हम उसको कोई पैथोलॉजिकल, पैथोलॉजिकल कंडीशन नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये सब नॉर्मल होता है। और वो उसको वो उसमें हमको हाइलाइन कास्ट देखने को मिलेगा, और ये कंडीशन आपको मिलेगी फिजियोलॉजिकल कास्ट और नॉर्मल पर्सन में मिलेगी। इस टाइप की प्रोटीन को क्या बोलते हैं, टैम हॉर्सफॉल प्रोटीन। तो हमने इसमें क्या क्या देखा, कुछ देखा हमने किडनी का फंक्शन देखे अपने हमने इसमें, और क्या देखा जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन होता है वो किसके ऊपर डिपेंड करते हैं, और क्या देखा हमने टैम हॉर्सफॉल प्रोटीन देखी। अगले लेक्चर में हम किडनी से रिलेटेड कुछ और पढ़ेंगे, और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.